कैपेबिलिटी नहीं है हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री की कि वो अदानी जी को अरेस्ट करें। एक प्रकार से अदानी जी ने हिंदुस्तान को हाईजैक कर लिया है। इन्वेस्टिगेशन अदानी जी से शुरू होगी, नरेंद्र मोदी जी और एक तरफ अदानी जी।
क्या भारत का नाम गौतम अडानी ने अमेरिका में बदनाम किया? क्या पीएम मोदी उन्हें बचाने की कोशिश कर रहे हैं? इस तरह की बातें सोशल मीडिया पर तेजी से कही जा रही हैं। दरअसल अडानी ग्रुप के चेयरमैन और देश के दूसरे सबसे अमीर उद्योगपति गौतम अडानी बड़ी मुसीबत में नजर आ रहे हैं। अडानी सहित 7 लोगों पर अमेरिका में अरबों डॉलर की रिश्वतखोरी और धोखाधड़ी के आरोप लगे हैं। दोस्तों, साफ सीधे लफ्जों में कहें तो अडानी समेत 7 लोगों ने लगभग 265 मिलियन डॉलर, करीब 2237 करोड़ रुपए की रिश्वत ली है, ऐसा बताया जा रहा है। जो रिपोर्ट सामने आ रही है, उन्हें उम्मीद थी कि इस कॉन्ट्रैक्ट से 2 दशकों में 2 बिलियन डॉलर, करीब 16,882 करोड़ रुपए का मुनाफा होगा। मतलब कि 2237 करोड़ की रिश्वत देकर वो 16,882 करोड़ रुपए का मुनाफा 2 दशक में कमा सकते हैं। इस मामले में अमेरिका की कोर्ट में सुनवाई हुई। अडानी और उनके भतीजे के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट तक जारी हुए हैं। इस मामले में नाम आने के बाद अडानी ग्रुप ने अमेरिका में 600 मिलियन डॉलर का बॉन्ड भी रद्द कर दिया है। इल्ज़ाम ये लग रहे हैं कि सौर ऊर्जा अनुबंध हासिल करने के लिए साजिश रची गई, 21 अरब रिश्वत देना चाहते थे। दरअसल आरोप लगाया गया है कि अडानी ग्रुप ने सोलर एनर्जी कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने के लिए भारतीय अधिकारियों को रिश्वत दी थी। वहां अडानी ने बुधवार को ग्रीन एनर्जी में निवेश की घोषणा भी की थी। ये घोषणा तब की गई जब कंपनी के अध्यक्ष ने अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप को उनकी चुनावी जीत पर बधाई दी। रॉयटर्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि अडानी ने निवेश की घोषणा करते हुए अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप को उनकी चुनावी जीत पर बधाई भी दी थी। यहाँ ये ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि ट्रंप ने ऊर्जा कंपनियों के लिए नियमों को सरल बनाने का वादा किया है। इससे उनके लिए यानी ऊर्जा कंपनियों के लिए पाइपलाइनों का निर्माण करना आसान हो जाएगा। अब पॉइंट यह है कि अडानी ने कैसे धोखा दिया, या यूं कहें कि असल आरोप क्या है। दरअसल गौतम अडानी पर कथित रूप से अमेरिकी निवेशकों को धोखा देने और अधिकारियों को रिश्वत देने का जो आरोप लगाया गया है इसको साफ सीधे तौर पे आप ऐसे समझ सकते हैं कि रिश्वत देकर फंड हासिल करने का आरोप लगाया गया है, यानी कि किसी प्रोजेक्ट को लेना। अडानी और दूसरे जो 7 लोग हैं उन पे जो आरोप है कि उन्होंने झूठे और धार्मिक बयानों से अमेरिकी निवेशकों और वैश्विक वित्तीय संस्थानों से फंड लिया, मतलब फ्रॉड करके एक तरह से। इसके बाद उस रकम का इस्तेमाल रिश्वतखोरी में किया, यानी कि जो अभियोग में कहा गया है वो ये है कि अडानी और दूसरे लोगों ने लगभग 265 मिलियन डॉलर, जो करीब अगर इंडियन रूपी में देखेंगे तो 2237 करोड़ रुपए की रिश्वत होती है, वो दी उन्होंने। उन्हें उम्मीद थी कि इस कॉन्ट्रैक्ट, मतलब ये जो पैसे देकर के कॉन्ट्रैक्ट हासिल की गई, उससे 2 दशकों में 2 बिलियन डॉलर यानी कि 16,882 करोड़ रुपए का मुनाफा हो सकता है। दावा तो ये भी है कि इस योजना में शामिल कुछ लोगों ने गौतम अडानी को डिनोट करने के लिए न्यूमेरो यूनो और the big man जैसे कोड नामों का भी इस्तेमाल किया। अभियोग में यह भी आरोप लगाया गया है कि अडानी, उनके भतीजे सागर अडानी और एक अन्य कार्यकारी विनीत एस जैन ने अडानी ग्रीन एनर्जी के लिए 3 बिलियन डॉलर से अधिक के लोन और बॉन्ड हासिल करने के लिए ऋणदाताओं और निवेशकों से रिश्वत की बात छिपाई। ये आरोप विदेशी भ्रष्ट आवरण अधिनियम के अंतर्गत आते हैं, जो विदेशी व्यापार सौदों में रिश्वतखोरी के खिलाफ एक अमेरिकी कानून है। रिपोर्ट में कहा गया है कि गौतम अडानी और सागर अडानी के लिए गिरफ्तारी वारंट भी जारी किए गए हैं अमेरिका के अंदर। अभियोग की खबर के कुछ घंटे पहले ही अडानी ग्रुप की एक इकाई ने 600 मिलियन डॉलर की पेशकश के लिए अमेरिकी कॉरपोरेट बॉन्ड बाजार में प्रवेश किया। इस पेशकश को 3 गुना से ज्यादा ओवर सब्सक्राइबर किया गया, एक तरह से बताया जा रहा है। बाद में इन बॉन्ड की बिक्री भी रद्द कर दी गई थी। अडानी ने एक महीने पहले ही इसी तरह की पेशकश भी की थी। हालांकि ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट के अनुसार मूल्य निर्धारण को लेकर निवेशकों के विरोध के बाद उस पेशकश को स्थगित करना पड़ा। वहीं कांग्रेस ने इस पूरे मामले पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पीएम मोदी को घेरा है। कांग्रेस ने अपने ट्वीट में लिखा कि अमेरिका में कॉन्ट्रैक्ट पाने के लिए अडानी ने 2200 करोड़ रुपए की घूस दी। जब इस मामले की जांच होने लगी तो जांच रोकने की साजिश भी रची गई। पार्टी ने यह भी कहा कि अमेरिका में अडानी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी हुआ है। कांग्रेस ने एक्स पर ट्वीट में यह भी लिखा कि अजीब बात है, कांग्रेस लगातार अडानी और इससे जुड़े घपलों की जांच की बात कह रही है, लेकिन नरेंद्र मोदी पूरी ताकत से अडानी को बचाने में लगे हुए हैं। वजह साफ है, अडानी की जांच होगी तो हर कड़ी नरेंद्र मोदी से जुड़ेगी।
जहां भी करप्शन है वहां पे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, मगर इन्वेस्टिगेशन अदानी जी से शुरू होगी और जब तक अदानी जी अरेस्ट नहीं होंगे तब तक क्रेडिबल बात नहीं बनेगी। तो शुरुआत वहां से है, अदानी जी को अरेस्ट कीजिए, उनका इंटेरोगेशन कीजिए और फिर जो भी इसमें इन्वॉल्व है पकड़िए। और एंड में मैं आपको बता रहा हूं, नरेंद्र मोदी जी का नाम निकलेगा, क्योंकि बीजेपी की पूरी की पूरी फंडिंग, पूरा फंडिंग स्ट्रक्चर इस व्यक्ति के हाथ में है। इसीलिए प्रधानमंत्री चाहे भी कुछ नहीं कर सकते। एक प्रकार से अदानी जी ने हिंदुस्तान को हाईजैक कर लिया है, हिंदुस्तान अदानी जी के ग्रिप में है, इसलिए हिंदुस्तान के एयरपोर्ट्स, पोर्ट्स, डिफेंस इंडस्ट्री, ये पार्टनरशिप है। एक तरफ नरेंद्र मोदी जी और एक तरफ अदानी जी। और मैं आपको यहां कह रहा हूं कि नरेंद्र मोदी जी अदानी को अरेस्ट नहीं कर सकते हैं। कैपेबिलिटी नहीं है हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री की कि वो अदानी जी को अरेस्ट करें, क्योंकि जिस दिन उन्होंने अदानी जी को अरेस्ट किया उस दिन वो भी जाएंगे।
अमेरिकी अटॉर्नी कार्यालय न्यूयॉर्क के अनुसार आपको बता दें कि रिश्वतखोरी और धोखाधड़ी के मामले में शामिल कौन लोग हैं ये भी जान लीजिए। ये जो लिस्ट जारी की गई है उसमें पहले नंबर पर गौतम अडानी हैं जिनकी उम्र 62, भारत, ऐसे करके लिखा गया है उस रिपोर्ट में। दूसरे नंबर पर सागर अडानी, उम्र 30, भारत। तीसरे नंबर पर विनीत एस जैन, उम्र 53, भारत। चौथे नंबर पर रंजीत गुप्ता, उम्र 54, भारत। पांचवें नंबर पर सिरिल कैमनेस, उम्र 50, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया। ये नाम ऐसे लिखे गए हैं। वहीं छठे नंबर पर सौरभ अग्रवाल, उम्र 48, भारत। सातवें नंबर पर दीपक मल्होत्रा, उम्र 45, भारत। आठवें नंबर पर रुपेश अग्रवाल, उम्र 50, भारत। तो कुछ इस तरीके से नाम जारी किया गया है। मतलब 8 नाम में से आप देखेंगे कि 7 नाम भारत के हैं। इन लोगों पर बड़ा आरोप लगाया गया है। और वहीं कांग्रेस ने जिस तरीके से अडानी को आपने देखा होगा कि महाराष्ट्र चुनाव से ठीक पहले, एक दिन पहले जिस दिन वोटिंग होनी थी, जिस तरीके से राहुल गांधी ने एक वीडियो जारी करते हुए अडानी का लिंक जो है वो जोड़ा था पीएम मोदी से, तिजोरी खोलते हुए, उसके ठीक बाद ये मामला सामने आया है। तो इस मामले को पर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है, लोग तरह तरह की प्रतिक्रिया दे रहे हैं। और फिलहाल जो अमेरिका ने आरोप लगाए हैं उस पर एक तरह से अडानी का कोई भी अभी स्पष्टीकरण सामने नहीं आया है और न ही इस पर अभी तक भारत सरकार ने कोई प्रतिक्रिया दी है। आपका क्या कहना है दोस्तों इस पूरे मामले पर, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।